हमें जानना है कि ये वायर के साथ लगे कंपोनेंट ठीक है या नहीं, ये कैसे पता किया जाएगा। तो इसके लिए सबसे पहले हम इस मोटे वायर्स को समझने की कोशिश कर रहे हैं कि ओके कंडीशन में इसका क्या होता है। हेलो फ्रेंड्स, मैं Mohammad Quddus, Multitech e vehicle lab में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज का मेन टॉपिक ये है कि कंट्रोलर के अंदर जो ये वायर्स हैं, जैसा कि आप ये देख रहे हो, ये हमारे पास एक स्कूटी का कंट्रोलर है। तो इस वायरों का डिटेल्स क्या है, कौन कहाँ जुड़ेगा, इसका इम्पीडेंस क्या होगा, इसके बारे में मैं आज बताने जा रहा हूं दोस्तों। तो ध्यानपूर्वक इस वीडियो को देखेंगे, आपको बहुत सारी इसमें इंफॉर्मेशन मिलेगा कि इन वायरों का नाम क्या है, इसको कैसे चेक करते हैं, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जा रही है दोस्तों। तो आइए हम लोग सबसे पहले इस स्कूटी के चार्जर को ध्यान से देखें। तो ये सी वाई का एक कंट्रोलर है जो स्कूटी में लगता है, लेकिन ये कॉपी है। तो इस के बारे में हम जान रहे हैं, कॉपी हो या ओरिजिनल हो वो सेम ही होता है, बस इसके इम्पीडेंस हमें जानने हैं और इसके वायरों के नाम क्या है ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं ये जो मोटे वायर्स हैं, रेड एंड ब्लैक, ये लाल और काला वायर, लाल और काला वायर जैसा कि आप ये देख रहे हैं, ये बैटरी से कनेक्टेड होगा, यानी 48 वोल्ट की बैटरी से हम कनेक्ट करेंगे। लेकिन बैटरी के जो दो टर्मिनल होते हैं ब्लैक एंड रेड, तो ब्लैक वाले तार को हमें बैटरी के नेगेटिव से जोड़ना है और ये बैटरी के पॉजिटिव से। तो ये आपको सप्लाई के वायर्स हैं। उसके बाद अब ये जो तीन वायर आप देख रहे हैं, जिसमें आपको येलो, ब्लू एंड ग्रीन, ये तीनों वायर मोटर से कनेक्ट होते हैं। उसके बाद ये जो आप ऑरेंज कलर का वायर देख रहे हो, ये ऑरेंज कलर का वायर इग्निशन की का वायर है। उसके बाद दोस्तों अब हम लोगों को जो मेन तार्स हैं, जो मेन हैं, जिसकी बहुत ज़रूरत ज़रूरत पड़ती है, उसके बारे में पहले मैं डिस्कस करूंगा। ये आप देख सकते हैं सिक्स पिन का कपलर है, लेकिन इसमें पांच वायर है। लेकिन इस कपलर को मोटर हॉल सेंसर से जोड़ा जाता है। ये मोटर हॉल सेंसर का कपलर है। इसमें जो कलर्स हैं इसको आप ध्यान से देखिए। सबसे पहले ये ब्लैक वायर, उसके बाद रेड वायर, ये दोनों सप्लाई के वायर होते हैं कह सकते हैं। उसके बाद ये जो पीला, उसके बाद ग्रीन और उसके बाद ब्लू है, ये तीन वायर, ये मोटर हॉल सेंसर का वायर है। वैसे दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस पर जो लाल तार है हॉल सेंसर का, इस पर प्लस फाइव वोल्ट आएगा, ये जीरो, यानी ये पाँच वोल्ट सप्लाई के वायर हैं। और ये जो तीनों वायर हैं इस पर भी फाइव वोल्ट ही आता है, लेकिन ये सप्लाई के वायर नहीं बल्कि सिग्नल्स के वायर हैं। तो ये हमने मोटर हॉल सेंसर के बारे में बताया, जो मोटर से जुड़ेगा, सेम टू सेम मैच कराना होगा तब ये चलेगा, अदरवाइज नहीं। उसके बाद इसमें से एक वायर और लेना है जो कि थ्रोटल का होगा या एक्सीलेटर का। ये देखिए तीन तीन पिन का मेल कपलर है और इसमें तीन ही वायर हैं, एक रेड, एक ग्रीन और ये ब्लैक। तो ये तीनों वायर का कनेक्शन हम एक्सीलेटर से या थ्रोटल से करेंगे। ये जो लाल तार आप देख रहे हो, ये लाल तार जो होता है ये आपको सप्लाई का वायर है और इस पे जो सप्लाई मिलेगी 4.3 वोल्ट के आसपास। इस पे आपको कोई वोल्टेज नहीं मिलेगा, ये सिग्नल्स के वायर हैं, यानी हम कह सकते हैं इनपुट और आउटपुट वायर्स, जिस पे आपको थ्रोटल के घुमाने के बाद, यानी जब आप थ्रोटल को घुमाएंगे तब आपको लगभग 3.6 वोल्ट मिलेगा और कम से कम 0.8 वोल्ट। उसके बाद धीरे धीरे जब एक्सीलेटर घुमाया जाता है तो ये 3.6 के आसपास इस ग्रीन वायर पे वोल्टेज आएगा, जो कि कंट्रोलर का वोल्टेज नहीं होता, ये वोल्टेज मुख्य रूप से एक्सीलेटर का है और इस पे जीरो वोल्ट आता है। यानी इस कनेक्टर को हम मैच करा करके एक्सीलेटर से जोड़ेंगे। तो दोस्तों मैं जो वायर आपको बताते जा रहा हूँ मैं अलग कर रहा हूँ। उसके बाद एक मेन और वायर है जिसे हम कह सकते हैं स्पीडोमीटर। जैसे कि आप ये देखिए, ये जो ग्रीन वायर है ये स्पीडोमीटर का है। तो दोस्तों इस पर कितनी वोल्टेज आएगी ये डिपेंड करता है कि आप एक्सीलेटर कैसा घुमा रहे हैं। जब आप एक्सीलेटर घुमाएंगे तो लगभग ये 22 वोल्ट 24 वोल्ट तक भी ये शो कर जाएगा, यानी जीरो से लेकर के 24 वोल्ट इस पे आती है। डिपेंड करता है कि आप एक्सीलेटर कैसे घुमा रहे हैं। अगर एक्सीलेटर फुल एक्सीलेटर देने पे 24-25 वोल्ट यहाँ पे मिल सकता है। उसके बाद अगला वायर से जैसे कि ये, ये वायर भी हमारे काम का है, जिसे ब्रेक वायर कहते हैं। इसके साथ ब्रेक स्विच जुड़ा होता है। जब हम ब्रेक वगैरह को प्रेस करते हैं, यानी इसके अंदर जब हमें 12 वोल्ट की सप्लाई प्रोवाइड करनी होती है, तो ये 12 वोल्ट की सप्लाई आपको एक्सटर्नल देनी होगी, और जब ब्रेक स्विच को दबाएंगे तो ये वोल्टेज यहाँ पे आएगा। तो ये ब्रेक वायर है। उसके बाद अब बच जाते हैं ये वायर जो पीला और ब्लैक है, टू पिन मेल कपलर, ये रिवर्स का वायर है। दोस्तों मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि ये पीले वायर पर लगभग 5 वोल्ट का सिग्नल आएगा और ये ब्लैक वायर है जो 0 वोल्ट का है। अगर मैं इसे डायरेक्ट रखूँ, ना कनेक्शन करूँ रिवर्स स्विच से, तो आपको मोटर सीधा चलेगा। लेकिन जैसे उसमें फॉरवर्ड रिवर्स का स्विच एक्सीलेटर के साथ जोड़ा जाता है या जुड़ा हुआ होता है, जब मैं उसे स्विच को रिवर्स में जोड़ दूंगा तो ये 5 वोल्ट 0 वोल्ट के रूप में बदल जाएगी, यानी ये कंट्रोलर लो सेंस करेगा और सेंस करने में मोटर को उल्टा चलाएगा। उसके बाद अगर मैं मोटर के स्पीड को कम ज़्यादा करना चाहता हूं तो इस वायर को जोड़ सकते हैं, जो स्पीड के वायर्स हैं, जिसे हम स्पीड को घटा बढ़ा सकते हैं। यानी मोटर के स्पीड को ऐसे जोड़ने से स्पीड कम हो जाएगी और खोल देंगे तो बढ़ जाएगी। तो ये मेन वायर आपको बता दिए। उसके बाद बच जाते हैं ये टोटल वायर दो हमारे पास, जो दो कपलर हैं। ये जो कपलर हैं ये मुख्य रूप से सिक्योरिटी अलार्म वगैरह के लिए है। इस पे 48 वोल्ट की सप्लाई आती है, यानी जब हम कंट्रोलर को जोड़ेंगे तो 48 वोल्ट प्लस और जीरो मिल जाएगा। इस पे 5 वोल्ट का सिग्नल आता है और प्लस आपको 48 वोल्ट भी आता है। और फिर जब एक्सीलेटर घुमाते हैं तो यहाँ पर भी वोल्टेज अप डाउन होती है, जो कि मुख्य रूप से सिक्योरिटी अलार्म वगैरह के लिए किया जाता है। तो दोस्तों मैंने इसका कनेक्शन तो पूरा बता दिया, लेकिन ये ओके है या फॉल्टी है, अगर मान लीजिए आप नया कोई कंट्रोलर खरीद के लाते हो, ये आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ अब मैं बता रहा हूँ।
कि अगर मैं आ, आप नया कंट्रोलर खरीद के ला रहे हो तो वैसे तो वारंटी नहीं होती है, लेकिन आप मल्टीमीटर के द्वारा काफ़ी हद तक ये जान सकते हैं कि कंट्रोलर ठीक है या नहीं, इसके बिना खोले हुए। जैसे कि हम लोग यहाँ पर बिना खोले हुए भी आराम से बता देते हैं कि ये कंट्रोलर ठीक है या नहीं। तो ये कैसे पता करेंगे कि जो मेरे पास ये कंट्रोलर है, हमने नया खरीद के लाया है, ये सही है या नहीं, इसके बारे में भी अब मैं इस वीडियो में जानकारी दे रहा हूँ। वायर के नाम आपको बताए जा चुके हैं। अब हमें जानना है कि ये वायर के साथ लगे कंपोनेंट ठीक है या नहीं, ये कैसे पता किया जाएगा। तो इसके लिए सबसे पहले हम इस मोटे वायर्स को समझने की कोशिश कर रहे हैं कि ओके कंडीशन में इसका क्या होता है। तो इसके लिए आपको एक मल्टीमीटर चाहिए और मल्टीमीटर के द्वारा हम बड़ी आसानी से जान सकते हैं कि ये सही है या नहीं। सबसे पहले मल्टीमीटर को बजर पे एडजस्ट करेंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं, और एक बार इस मीटर को चेक कर लेना ये सही है या नहीं, ये दोनों प्रोब जोड़ करके। जैसे कि आप देख रहे हैं कि आवाज़ आ रही है, इसका मतलब है कंटिन्यूटी ठीक है। अब सबसे पहले हमें क्या करना है कि सप्लाई और ग्राउंड वायर के अंदर शॉर्टिंग है या नहीं, ये हम कैसे जानेंगे। जैसे कि मैं बता चुका हूं इस वीडियो में कि ये बैटरी का माइनस है, ये बैटरी का प्लस है। अब मैं बताने जा रहा हूं कि क्या कंट्रोलर में शॉर्टिंग है या नहीं, कैसे पता करते हैं। तो इसके लिए दोस्तों याद रखना है कि आपको मल्टीमीटर का रेड प्रोब को ब्लैक प्रोब के साथ जोड़ना है। जैसे कि मैं आप जोड़ चुका हूं, ये बैटरी का माइनस टर्मिनल यानी ब्लैक है और ये मल्टीमीटर का रेड यहाँ मैंने जोड़ा, और जैसे ही मैं इसको रेड रेड प्रोब के साथ मल्टीमीटर का ब्लैक प्रोब जोड़ रहा हूँ तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे कुछ ना कुछ ओम आ रहा है। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कुछ ना कुछ ओम आ रहा है। ये ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे 585 आ रहा है तो इसका मतलब ये सही है, एकदम एक्यूरेट है, यही आपके कंट्रोलर दूसरा कंट्रोलर में आएगा, ऐसा कुछ नहीं है। मेन कॉमन बात आपको यही याद रखना है कि 400 से 800 के रेंज के बीच कुछ न कुछ यहाँ पे ज़रूर आना चाहिए। लेकिन जब मैं इसको प्रॉब को बदलूंगा तो ये कुछ सेकंड के लिए डिजिट शो करेगा और उसके बाद नील हो जाना चाहिए, जैसे कि आप देख रहे हैं। अब धीरे धीरे ये वैल्यू शिफ्ट हो जाएगी और एक समय आएगा कि गायब हो जाएगी। देखिए दोस्तों, ये गायब हो चुका है मल्टीमीटर के द्वारा। इसका मतलब ये हुआ कि हम ये मान लेंगे कि जो इसकी सप्लाई विभाग है वो बिल्कुल सही है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक इसी तरह की हमारी ट्रेनिंग होती है कि हमें कुछ ट्रिक देते हैं, ट्रिक के द्वारा हम बंद चीज़ों को भी समझ सकते हैं कि ख़राब है या नहीं। तो हमने ये सप्लाई विभाग में कोई शॉर्टिंग नहीं है, ये हमने क्लियर कर लिया। अब हमारे पास ये बच जाते हैं तीन वायर। तो इन तीन वायरों का क्या होगा, इसका क्या इम्पिडेंस आएगा, तो इसको समझने के लिए हमें क्या करना होगा, red probe attach with black wire, यानी मल्टीमीटर का लाल तार बैटरी के नेगेटिव से जोड़ना है और फिर ये मोटर के जो green wire, blue wire and red wire है, इन तीनों पे बारी बारी से हमें प्रोब रखना है ब्लैक, तो कुछ न कुछ ओम आएगा। जैसे कि आप देखिए यहाँ पे आया 373। तो दोस्तों लगभग इससे मिलता जुलता तीनों वायरों पे आना चाहिए। अगर लगभग एक जैसा मिलता जुलता आंसर मिलता है तो इसका मतलब इस मोटर के वायर को भी हम सही बोले। देखिए मैंने ऐसा रखा, अब मैं ब्लू वाले पर रख रहा हूँ तो लगभग वही 379 आ रहा है, एक ओम का फर्क। उसी तरह से यहाँ पे भी, तो कुल मिलाकर के आपको पाँच ओम का भी अंतर आता है तो उसे सही मानेंगे, जैसा कि आप ये देख रहे हैं। इसका मतलब अब मैं ये कह सकता हूँ इन पांचों वायरों के बारे में, इसे हमें बंद इस डब्बे के अंदर कहाँ तक सही है ये आसानी से पता किया जा सकता है। यानी हम कह सकते हैं कि सप्लाई विभाग में कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद ये जो तीन वायर, जो मोटर के वायर जो कि अभी आपको शो किया लगभग इक्वल ओम, इसका मतलब ये हुआ कि मॉसफेट जो इसके साथ लगे हुए होते हैं, जो पुशपुल विभाग से जुड़ा हुआ होता है, ये बिल्कुल सही है। यानी हम इन पांचों वायर को चेक करके ये कंफर्म कर लेते हैं कि क्या मॉसफेट खराब है या नहीं। साथ ही साथ सप्लाई विभाग में यानी 48 वोल्ट के ट्रैक में कोई चीज़ खराब है या नहीं, ये बड़ी आसानी से हम इस पांचों वायर को चेक करके पता कर सकते हैं। उसके बाद अब जो मेन वायर के बाद ये हमारा ये की वायर है। अब की वायर का क्या ओम आएगा ये भी हमें पता होना चाहिए। तो की वायर में हर हालत में आपको नील शो करेगा, अगर ये ओके होगा तो नील शो करेगा। इसके लिए हमें क्या करना है, ये रेड वायर को जोड़ देना है कुछ ऐसे बैटरी के माइनस से। अब आपको पास मल्टीमीटर का ये ब्लैक वायर है, तो ब्लैक वायर के साथ की वायर के साथ जोड़ देना है और जोड़ने के बाद आपको नील शो करना चाहिए। अगर नील शो कर रहा है तो क्या माना जाएगा कि ये ओके है, ये बिल्कुल ठीक है, नील ही आना चाहिए।
लेकिन सवाल ये उठता है कि ये तो अभी ऐसे नहीं ले, अगर इसके अंदर के वायर टूट गए हैं तो क्या होगा, तो वो भी तो नील ही आएगा, तो मैं कैसे श्योर करूंगा। तो दोस्तों इन सब बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं, जिसे कि कोई वायर यहाँ से टूट गई है तो कैसे उसको जोड़ेंगे, कहाँ जोड़ेंगे, उसका क्या इम्पीडेंस होता है, क्या ओम शो करेगा, ये सारी जानकारी आपको यहाँ पे बहुत अच्छी तरह से दी जाती है। लेकिन फ़िलहाल हमें ये समझना है कि ये कंट्रोलर ठीक है या नहीं। तो देखिए यहाँ पे नील आया, इसका मतलब है कि वायर बिल्कुल सही है। उसके बाद अब हमें आना है नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, ये मोटर हॉल सेंसर का वायर। तो इसके लिए भी क्या करेंगे कि ब्लैक प्रोब यहीं रहेगा, या ये ब्लैक या जितने भी ब्लैक वायर होते हैं आपस में कनेक्टेड होते हैं। जैसे कि आप देखिए यहाँ पे कनेक्टेड है। अब हमें रेड वायर या सेंसर वायर को चेक करना है, तो तरीका सेम है, यानी हमें क्या करना है, रेड वायर ब्लैक पर रखिए, चाहे आप यहाँ भी रख सकते हैं ब्लैक प्रोब, और रेड प्रोब आपको जो रेड वाला वायर है ये यहाँ पे ब्लैक से ही जोड़ना है, और जो आपके पास जो ब्लैक वायर है वो यहाँ से रेड से जोड़ देना है। तो यहाँ पे कुछ ना कुछ ओम शो करेगा, लेकिन ये हज़ार से ऊपर शो करना चाहिए, तो इसे कर रहा है, इसका मतलब है कि ये ओके माना जाएगा। अब आते हैं अगले पॉइंट की तरफ कि ये यानी हम ये कह सकते हैं कि सेंसर वायर के जो सप्लाई वायर हैं वो बिल्कुल सही है। अब हमें क्या करना है कि इस पे कितना वोल्टेज है ये कैसे पता करेंगे। तो दोस्तों जब हम की वायर पे सप्लाई देते हैं तभी यहाँ पे पाँच वोल्ट की सप्लाई आती है, जो कि ये सप्लाई यहाँ पे मिलेगी। अब अब हमें इन वायरों के बारे में जानना है कि क्या ये वायर ठीक है या नहीं, या इससे जुड़े कंपनी ठीक है या नहीं, ये भी हम बंद यानी अगर कंट्रोलर बंद है तो भी हम पता कर सकते हैं। इसके लिए क्या करना है, रेड प्रोब को कम ही रखना है, जैसे कि यहाँ पे रखा हुआ है, ब्लैक से जुड़ा हुआ है। अब आपको ग्रीन और ब्लू और येलो वायर पे बारी बारी से रखना है, तो ये भी लगभग एक जैसा ओम शो करेगा। जो भी आएगा वो आंसर एक जैसा मिलता जुलता रहेगा, जिसमें पाँच ओम आगे पीछे भी आए तो उसे ओके माने। देखते हैं क्या होता है। देखिए एट फोर्टी सेवन, इसका मतलब इसी के आसपास आएगा, फोर्टी सिक्स एंड फोर्टी फाइव, यानी लगभग सही है। ये पाँच ओम का अंतर भी चलेगा, इसका मतलब है कि ये सेंसर वायर भी बिल्कुल सही है। अब आते हैं अब जो दूसरा टॉपिक आ रहा है कि इसी में हमारा जो एक्सीलेटर वायर है वो सही है या नहीं, तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, मल्टीमीटर का ये रेड प्रोब हटा देना है और इसमें सेम लगाना है। ये यहाँ पर याद करने वाली चीज़ है कि यहाँ पे जब हम एक्सीलेटर के वायर चेक करें तो ब्लैक को ब्लैक में और रेड को रेड में जोड़ दें, तो कुछ न कुछ ओम आना चाहिए। देखिए कुछ न कुछ ओम आएगा, यहाँ ओ हट गया ये, यहाँ पे कुछ न कुछ ओम आ रहा है, आप देख लीजिए आ रहा है। अब ग्रीन पे क्या होगा, तो ग्रीन पे अगर रखेंगे इस ब्लैक प्रोब को यहीं पे जोड़ना है और रेड पर रखेंगे तो कुछ न कुछ ओम आता है। यहाँ पे अगर रखें तो कुछ न कुछ ओम आएगा, लेकिन ये हायर आएगा। लेकिन यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ दोस्तों कि अगर लोकल मीटर होगा या कम पैसे का मल्टीमीटर होगा तो क्या होता है, कई बार ये नील भी शो करता है। तो अगर आपके पास लोकल मीटर है या कम पैसे का मीटर है तो उसमें क्या आता है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई जाती है। अब आते हैं नेक्स्ट, यानी सेंसर वायर के सारे कंपोनेंट सही माने जाएंगे। अब जो हमने मेन मेन चीज़ें दिखा दिए हैं, अब ये जो ग्रीन एक्सीलेटर के वायर हैं इसका कनेक्शन ठीक है या नहीं, इसके बारे में भी जानना है। तो इसके लिए भी हमें ब्लैक प्रोब को इस एक्सीलेटर वायर से जोड़ देना है और रेड प्रोब को यहाँ जैसे कि ब्लैक वायर से जोड़ना है और एक्सीलेटर वायर को भी, सॉरी ये आपको मीटर का, स्पीडोमीटर का जो वायर है उसे जोड़ेंगे तो ये भी आपको कुछ ना कुछ ओम आना चाहिए। तो दोस्तों हमने इसमें से मेन जो वायर्स हैं उसका इम्पिडेंस यहाँ पे बताया है। इससे साफ जाहिर होता है कि ये कंट्रोलर बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसी तरह से हमें मेन वायर ओके होना चाहिए। बाकी वायर में अगर थोड़ी सी फॉल्ट भी होती है तो उसे हम खोल करके इसे रिपेयर कर सकते हैं। वैसे तो हमने इसके बारे में जो मेन वायर थे हमने सारे बता दिए हैं और बाकी जो वायर हैं, जैसे कि हमने इस वायर की बात करूं जो कि रेड एंड ब्लैक है, इसमें 48 वोल्ट होता है। ये आपको कनेक्शन इससे होता है और इससे होता है डायरेक्ट। अगर मैं चेक करूं तो बजर आएगा, इसका मतलब है कि ये वायर सही कनेक्टेड है। तो दोस्तों मैंने इस वीडियो में जो मेन वायरिंग का कनेक्शन है ये मैंने आपको बताया है। वैसे ये कंट्रोलर बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये ख़राब भी होगा तो कैसे सही करना है इसकी पूरी जानकारी दी जाती है यहाँ पे। साथ ही साथ सबसे बड़ी समस्या हमारे साथ आती है कि ये बच्चे तोड़ के ला दिए सारे तार, या अगर ज़रा सोचिए कि आने वाले समय में बहुत सारे अनट्रेंड टेक्नीशियंस हैं, वो सारे कनेक्टर काट देते हैं।
ये सारे कनेक्टर काट देते हैं। अब काट दिए तो मुझे ये नहीं पता चलेगा कि कौन सा वायर कहाँ जुड़ेगा। तो इन सारी समस्याओं को ध्यान देते हुए हम लोग ऐसे ट्रेनिंग देते हैं कि चाहे तुम पूरे कनेक्टर को काट दो तो भी इसका कनेक्शन किया जा सकता है, या आप पूरे वायर को काला भी लगा दो, पूरा टोटल वायर को ब्लैक भी लगा दोगे तो आपको कैसे पता करना है कि कौन सा वायर का नाम क्या है। वो हम कैसे पता करेंगे कि एक्सीलेटर का वायर कौन है या थ्रोटल का वायर या कौन है या मोटर हॉल सेंसर का वायर कौन है, ये सारी जानकारी बृहद रूप से आपको दी जाती है। चाहे आपको ये जो स्पीड के लिए होता है, अगर ये वायर टूट जाए या स्पीडो वायर टूट जाए या फिर आपको सिक्योरिटी अलार्म का वायर टूट जाए या उसका कलर चेंज कर दिया जाए, तो वो कैसे जोड़ेंगे, कहाँ जोड़ेंगे, कौन कौन से ऐसे पॉइंट होते हैं। अगर वहाँ पे ट्रैक टूट गया है, कहीं पे कुछ लिखा हुआ था, हमने उसे रट लिया, रटने के बाद भी कई चीज़ें, ये चाइनीज चीज़ें हैं, कभी भी वो लैंग्वेज चेंज कर देता है। या अगर मान लीजिए आपने थिनर से उसे अच्छी तरह से धो डाला तो नंबर उसका मिट गया, तो ये वायर कहाँ जुड़ेगा। अगर आप इस तरह की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो एक बार मल्टीटेक जरूर ज्वाइन कीजिए और कम से कम एक बार मेरे से एक बार एक क्लास लेकर देखिए, आपको खुद बहुत अच्छा लगेगा। क्योंकि मेरा मेन मकसद ये नहीं है कि आप कंट्रोलर ही ठीक करें, आप हर तरह के चार्जर ठीक कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि मेरे से, आप ये चाहते हैं पर्सनल रूप से कि सर मैं कोई इंडस्ट्री लगाना चाहता हूँ तो मैं क्या कर सकता हूँ, तो उसके बारे में भी यहाँ पे बिजनेस आइडिया आपको आसानी से दिया जाएगा, उसके लिए कोई फीस नहीं। और आप चाहते हैं कि अगर मान लीजिए कोई ऐसी प्रॉब्लम आती है जो आप वैसे तो 90% हो जाता है, लेकिन ये भी कहूँगा कि आप एक महीने के अंदर पूरे मास्टर तो नहीं होते हैं, हम लोग लगभग इतना कर देते हैं कि कम से कम आप, आप कम से कम 10 में से 5-6 कंट्रोलर या 5-6 चार्जर आराम से ठीक करें। वो प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंड करता है और आप धीरे-धीरे पूरे के पूरे चार्जर को ठीक कर सकते हैं, चार्ज और कंट्रोलर को ठीक कर सकते हैं। वैसे हमारे पास इसके चेकिंग के लिए अगर मैं ये सारे चीज़ चाहूँ तो मैं इस बोर्ड से भी हम एक सेकंड के लिए लगा करके और तुरंत चेक कर सकता हूँ। तो इस बोर्ड के द्वारा भी हम किसी कंट्रोलर को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, हमने इस वीडियो में कुछ चीज़ें बताई है, आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएंगे। Thank you, thank you very much दोस्तों।